कोर्षब 2030 isu nye lorsqulori neither 120 यह तैयवान भी इसमें कुछ और मोडयल भी आतने हैं कहीं चाईना गे कहीं जापान के और कुछ भी आते हैं यह हमारे पास तैयवान बीस सटल है तो आज तो इसको खूलते हैं तो इसको खूलते हैं तो जैसा कि अम्हें गाइस के अंदर शुच्छ पीस है और यह सटल की कॉलिटी तो बहुत अच्छी है इस यह नाइलोन की बने वे हैं और यह जल्दी से तूटेगा भी नहीं है तो इसकी यह कैप है यह कैप के अंदर सोईल फर्टिला इसका यूज किया वाया है मतलब इसके अंदर मिट्टी लगी है आपने देखा होगर यह बहुत हार्ड होता है तो ऐसी चड़िया बहुत अच्छी है हम इसका आगे जागे टेस्ट भी करेंगे तो अब हम इसको देख अच्छी है वह जहां मारते है वह ही जाके गिरती है और यह ताइवान बेस है और यह भी पले मतलब अच्छा खेलने वालों के लिए बनी भी है ठीक है तो अब हम देखते हैं कि यह कितना मतलब कितने दिन चल सकती है हम आपको बताएंगे गाइस अगर आप आपके उपर करता है कि आप दिन में कितने घंटे खेलते हो अगर आप एक दिन में चार घंटे खेलते हो तो आपकी सटल लगबग यह चार से पांच दिन चल जाएगी और अगर आप वन टू टू आवर्स खेलते हो तो आपके अनाम से आट नो दिन एक चडिया चल जाएगी है तो अब इसके रिवर इस्टेबिलाइसन बहुत कम है यह मतलब सीडी नहीं गिरती है तर्पनी गुंती है मतलब यह यह सटल चक्कर खागे गिरती है देखो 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 इसे गाइस बोल प्रैक्टीस करके देखें करते हैं तो इस वज़े से इधर हुदर को जाती है करती है अब उसने कुष्णी सटल उठाई है हमने एक सटल को टैश्ट कर लिए अब दूसरी वाली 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 है जाज़ा कि आपने देखर इसकी मुवमेंट अच्छी है और यह स्लो सटल है मदलब कुछ स्टिडिया मीडियम आती है कुछ स्लो आती है तो अब भी से थोड़ा बैगाली रैट्पिस करते हैं तो ओके गाईस थेंक्यू पर वर्किंग वीडियो लाइक आन्ड सब्सक्राइब एंड शेयर